प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा है कि इस वर्ष स्वतंत्रता दिवस से पहले ही शहीदों के सम्मान में मेरी माटी मेरा देश अभियान शुरू किया जाएगा। आज आकाशवाणी से मन की बात कार्यक्रम में उन्होंने कहा कि अमृत महोत्सव के दौरान कई कार्यक्रम शहीदों की स्मृति में किए जाएँगे और लाखों ग्राम पंचायतों में विशेष शिलालेख भी स्थापित किए जाएँगे। साथ ही प्रधानमंत्री ने कहा कि दिल्ली में राष्ट्रीय समर स्मारक के पास अमृत वाटिका बनाई जाएगी, जिसमें साढ़े सात हजार कलशों में देश भर से लाई गई मिट्टी और छोटे पौधों का उपयोग किया जाएगा। उन्होंने कहा कि वाटिका एक भारत श्रेष्ठ भारत का भव्य प्रतीक बनेगी।
आज जब देश में चारों तरफ अमृत महोत्सव की गूंज है, 15 अगस्त पास ही है, तो देश में एक और बड़े अभियान की शुरुआत होने जा रही है। शहीद वीर वीरांगनाओं को सम्मान देने के लिए मेरी माटी मेरा देश अभियान शुरू होगा। इसके तहत देश भर में हमारे अमर बलिदानियों की स्मृति में अनेक कार्यक्रम आयोजित होंगे। इन विभूतियों की स्मृति में देश की लाखों ग्राम पंचायतों में विशेष शिलालेख भी स्थापित किए जाएँगे। इस अभियान के तहत देश भर में अमृत कलश यात्रा भी निकाली जाएगी। देश के गांव-गांव से, कोने-कोने से 7500 कलशों में मिट्टी लेकर ये अमृत कलश यात्रा देश की राजधानी दिल्ली पहुंचेगी। ये यात्रा अपने साथ देश के अलग-अलग हिस्सों से पौधे लेकर भी आएगी। 7500 कलश में आई माटी और पौधों से मिलाकर फिर नेशनल वॉर मेमोरियल के समीप अमृत वाटिका का निर्माण किया जाएगा। ये अमृत वाटिका एक भारत श्रेष्ठ भारत का भी बहुत ही भव्य प्रतीक बनेगी।
प्रधानमंत्री ने देशवासियों से अपील की है कि वे अपने हाथों में मिट्टी लेकर शपथ लेते हुए अपनी सेल्फी युवा डॉट जी ओ वी डॉट इन पर अपलोड करें। प्रधानमंत्री ने इस बात पर जोर देते हुए कहा कि बारिश का ये समय वृक्षारोपण और जल संरक्षण के लिए अत्यंत आवश्यक है। उन्होंने बताया कि आज़ादी का अमृत महोत्सव के दौरान साठ हजार से अधिक अमृत सरोवरों का निर्माण किया गया है और ऐसे पचास हजार से अधिक सरोवरों का निर्माण कार्य चल रहा है। श्री मोदी ने जल संरक्षण के इन नेक प्रयासों के लिए लोगों की सराहना की। उन्होंने मध्य प्रदेश के शहडोल में पकरिया गांव के आदिवासी लोगों की चर्चा की, जहां के लोगों ने स्थानीय प्रशासन के साथ मिलकर लगभग सौ कुओं को जल पुनर्भरण प्रणाली में परिवर्तित कर दिया।
आपको याद होगा, कुछ समय पहले मैं एमपी के शहडोल गया था। वहाँ मेरी मुलाकात पकरिया गाँव के आदिवासी भाई बहनों से हुई थी। वहीं पर मेरी उनसे प्रकृति और पानी को बचाने के लिए भी चर्चा हुई थी। अभी मुझे पता चला है कि पकरिया गाँव के आदिवासी भाई बहनों ने इसे लेकर काम भी शुरू कर दिया है।
यहाँ प्रशासन की मदद से लोगों ने करीब 100 कुओं को वाटर रिचार्ज सिस्टम में बदल दिया है। बारिश का पानी अब इन कुओं में जाता है और कुओं से ये पानी जमीन के अंदर चला जाता है। इससे इलाके में भू जलस्तर भी धीरे धीरे सुधरेगा। अब सभी गाँव वालों ने पूरे क्षेत्र के करीब करीब 800 कुएँ को रिचार्ज के लिए उपयोग में लाने का लक्ष्य बनाया है।
मन की बात में प्रधानमंत्री श्री मोदी ने हज यात्रा से हाल ही में लौटी मुस्लिम महिलाओं के पत्र का उल्लेख करते हुए कहा कि 4000 से अधिक महिलाओं ने बिना किसी मरहम महरम यानी किसी पुरुष साथी के बिना ही हज यात्रा पूरी की है। ये परिवर्तन सराहनीय है।